गुड मॉर्निंग छात्रों, मैं आपका व्यवसायिक शिक्षक दीपक सिंह और एक बड़ा अच्छा सवाल इस साल हो सकता है पूछा जा सके। एक छोटा सा मैं टॉपिक दे रहा हूँ, green house gas को गैसों का नाम बताइए। तो आप इस चीज़ को गूगल पे भी देख सकते हैं, क्लास में भी हमने आपको ग्रीन हाउस इफ़ेक्ट पढ़ाया है और अम्लीय वर्षा को भी बताया है। तो यहाँ गूगल में भी देखें तो आप मेन green house gas जो है ये वही बता रहा है जो हमारी बुक में है, carbon dioxide, methane, nitrous oxide और हाइड्रोक्लोरोकार्बन जो आपका गाड़ियों वगैरह से निकलता है, तो ये और फैक्ट्रियों से निकलता है। तो हिंदी में भी आप इनका सुनना चाहें तो मैं दबा के सुना देता हूँ।
विश्व मौसम विज्ञान संगठन के अनुसार मुख्य ग्रीनहाउस गैसें जिनकी सांद्रता बढ़ रही है, वे है carbon dioxide, methane, nitrous oxide, hydrochlorofluorocarbon HCFCs, hydrofluorocarbon HFCs और निचले वातावरण में ओजोन।
तो इस तरह से हम देख रहे हैं कि green house gas हैं क्या, हमारी गैसें क्या हैं, ये पूछ सकता है। और यहाँ से अगर हम देखें तो इफ़ेक्ट, अगर आप यहाँ ग्रीन हाउस इफ़ेक्ट को देखें तो what is green house effect, तो यही बात आएगी कि जब आपका what is green house effect देखिए, carbon dioxide and water vapour absorb एक दूसरे को सोख लेते हैं और जब ये अर्थ पे आते हैं तो पार्शली रिफ्लेक्ट अर्थ से बैक होते हैं। Due to this surface of earth get heated, मतलब सरफेस जो आपकी ज़मीन है वो हीट गर्म हो जाती है। This phenomena is called, मतलब इस घटना को हम ग्रीन हाउस इफ़ेक्ट कहेंगे। एक लाइन में आप कह सकते हैं कि कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर का जो भाप बन के आपका समुद्र वगैरह से निकलता है तो उससे आगे ये जाके और फिर अर्थ पर आती हैं और थोड़ा ही रिफ्लेक्ट हो पाती हैं सन रेज के साथ, बाकी जो है आपके सरफेस पे ही रहती हैं, जिससे कि आपका पृथ्वी का ज़मीन जो है आपका है ये आपका वो हो जाता है, हीट हो जाती है। तो हीट बढ़ना ये ग्रीन हाउस इफ़ेक्ट का सीधे सीधे एक कारण है। और वही जो आप गैसें मैंने पहले बताया ये बढ़ेंगी तो निश्चित रूप से तापमान जो है आपका पृथ्वी का बढ़ेगा। आप देख भी रहे हैं हर साल एक डिग्री बढ़ ही रहा है, तो ये आपका ग्रीन हाउस इफ़ेक्ट में आएगा। और अम्लीय वर्षा को भी आप इसी तरह से खोज के पढ़ सकते हैं, एसिड रेन कहते हैं, ये भी एक इम्पॉर्टेंट सामान्य आधारित विषय का प्रश्न है। ग्रीन हाउस इफ़ेक्ट और क्या है, मुख्य green house gas क्या है, और साथ ही साथ आपका अम्लीय वर्षा। बहुत बहुत धन्यवाद, आज के लिए इतना ही।